The state is nothing but human mind writ large. State do not come out of husk and rocks. They are result from the mind of the people and that live in them. दोस्तों, ये कोट है प्लेटो का। प्लेटो के अकॉर्डिंग राज्य मानव मस्तिष्क का ही एक व्यापक रूप है, एक बड़ा रूप है। राज्य किसी वृक्ष या चट्टानों से नहीं निकले, बल्कि उनको लोगों ने अपने माइंड से, अपने एफर्ट से उनको तैयार किया है और आज जो स्टेट है वो उनके रिजल्ट हैं जो उनमें निवास करते हैं। सो, दोस्तों, आज हम बात करेंगे प्लेटो के न्याय सिद्धांत की। Welcome to back my channel political science की classes, myself Sonam Chauhan. Polus और पॉलीमार्कस, थ्रेसिमेकस और ग्लाउकन, ये न्याय से संबंधित जिन दृष्टिकोणों का उन्होंने प्रतिपादन किया है, यानी कि जिस आइडियोलॉजी को उन्होंने बताया है न्याय के लिए, वो तीनों ही विशेषताओं को प्लेटो ने अस्वीकार किया है, उसको एक्सेप्ट नहीं किया है। Because of इन तीनों, इन चारों की जो आइडियोलॉजी है उसमें प्रॉपर रूप से उन्होंने न्याय को एक बाह्य वस्तु माना है, यानी कि इंटरनल नहीं है, वो स्टेट से रिलेटेड नहीं है, वो बाहर की वस्तु है। जबकि यहाँ पे प्लेटो क्या मानता है कि प्लेटो उसको अंतरात्मा मानता है कि न्याय हमारे से रिलेटेड है, न्याय इस मनुष्य जाति से रिलेटेड है और न्याय के बिना हम मनुष्य की कल्पना नहीं कर सकते। न्याय is a one of the best part, one of the most important part of our life. Plato का कहना है कि न्याय मानव आत्मा की उचित अवस्था है, मानवीय स्वभाव की प्रकृति की मांग है, यानी कि ये नेचुरल डिमांड्स है हमारे ह्यूमन बिहेव में जो लोगों का स्वभाव होता है उसमें जस्टिस की एक डिमांड होती है और अगर जस्टिस नहीं मिलेगा तो उनकी लाइफ अधूरी है। Because of आपको हर टाइम हर मोमेंट में एक जस्टिसफाई होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। प्लेटो न्याय के दो रूपों का वर्णन करता है, व्यक्तिगत और सामाजिक या राज्य से संबंधित। पाइथागोरस के अनुयायियों के समान प्लेटो की जो धारणा थी वो मानवीय आत्मा में तीन तत्व यानी कि तीन एलिमेंट्स को डालती है, इंद्रिया, तृष्णा और शौर्य। ये तीनों गुण जब उचित अनुपात में एक एक्यूरेट मेजरमेंट में मानव मस्तिष्क में विद्यमान रहते हैं तो तभी व्यक्ति न्याय का पालन कर सकता है। दूसरे वर्ड्स में इंद्रिया, तृष्णा या शौर्य, बुद्धि का उचित समन्वय या एक परफेक्ट बैलेंस जो होता है वो व्यक्ति की लाइफ में, वो व्यक्ति के जीवन में न्याय की सृष्टि करता है। You know that हमारी कुछ ड्यूटीज़ होती हैं, उनको हम time to time step by step अगर फॉलो करते हैं तो ये न्याय का सबसे बड़ा एग्जाम्पल होता है। लोग अपनी ही ड्यूटी को फॉलो नहीं करते हैं और एक दूसरे के काम में इंटरफेयर करते हैं तो वो अनजस्टिसफाई को प्रमोट करते हैं। तो यहाँ पर प्लेटो ने प्रॉपर रूप से ये चीज़ें क्लैरिफाई कर दी है कि न्याय वही होता है जहाँ पर हम एक बैलेंस रखते हैं अपनी ड्यूटीज़ में, अपनी बुद्धि में, अपने शौर्य में। अगर इस चीज़ को हम बैलेंस लेकर के चलते हैं तो पूरे ह्यूमन सोसाइटी के लिए एक न्याय अपने आप इस्टेब्लिश हो जाता है। इसके बाद प्लेटो राज्य के संबंध में न्याय के प्रतिपादन करता है। प्लेटो के अकॉर्डिंग जिस प्रकार छोटे अक्षरों की तुलना में बड़े अक्षर बहुत ही आसानी से पढ़े जा सकते हैं, उसी प्रकार व्यक्ति के जीवन की अपेक्षा जो राज्य में न्याय को स्पष्ट रूप से लक्षित किया जा सकता है, यानी कि हम अपनी ह्यूमन लाइफ में किसी जस्टिस फाई जो जस्टिस के पॉइंट होते हैं उनको शायद टारगेट ना करें, लेकिन हाँ स्टेट की जो लाइफ होती है, स्टेट से रिलेटेड जो भी न्याय होता है उनको क्लैरिफाई तरीके से टारगेट किया जा सकता है। राज्य के संबंध में प्लेटो का विचार है कि राज्य मानव मस्तिष्क का ही व्यापक रूप है और ये किसी चट्टान से नहीं निकला है। लोगों ने अपना दिमाग लगाकर अपना जो माइंड है उसको यूज़ करके और अपनी लाइफ को एक बेहतर प्लेटफॉर्म पे लाने के लिए उसको स्टैब्लिश किया है। तो और आज जो भी स्टेट है वो उसी एफर्ट्स का रिजल्ट है। प्लेटो राज्य के चार गुण बताता है, जिसमें बुद्धिमत्ता, साहस, संयम और न्याय। बुद्धिमत्ता, साहस और संयम, इन तीनों गुणों के प्रतिनिधि के रूप में राज्य के तीन वर्ग होते हैं, जैसे शासक वर्ग, सैनिक वर्ग और या रक्षक वर्ग या उत्पादक या सेवक वर्ग। राज्य में जब शासक निस्वार्थ भाव से हितों की रक्षा करने के लिए शासन का कार्य करता है, यानी कि जो राजा होते हैं जिन बिल्कुल भी सेल्फिशनेस नहीं होते हैं, तो वो प्रॉपर रूप से एक अच्छा काम करने में सक्सेस होते हैं। सैनिक वर्ग प्राणों की बाजी लगाते हुए देश की सीमाओं की रक्षा करता है। उत्पादक वर्ग सब कष्टों को सहन करते हुए एक अच्छा प्रोडक्शन तैयार करते हैं, एक अच्छी जो उपयोगी चीज़ें होती हैं उनको बनाता है, तभी राज्य में न्याय स्थिर रहता है। नॉर्मली जो हमारी ड्यूटीज़ होती हैं उनको फॉलो करने के अलावा और कोई भी चीज़ नहीं है, यानी कि हमारी जो ड्यूटीज़ होती हैं, एक सैनिक की क्या ड्यूटी होती है कि न्याय को हम ड्यूटी के माध्यम से एक्सप्रेस कर सकते हैं। हर इंसान की अपनी अलग अलग ड्यूटीज़ होती है। फॉर एग्जांपल, एक शासक की, एक राजा की क्या ड्यूटी होती है कि वो अपने स्टेट को किस तरीके से एक बैलेंस पर लेकर के चलता है और वहाँ की जो भी प्रजा होती है, वहाँ के जो भी लोग होते हैं, उनकी जो भी असेंशियल नीड होती है उनको वो प्रोवाइड कराता है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं सैनिक वर्ग की, फोर्स की बात करते हैं, आर्मी की बात करते हैं, उनकी ड्यूटीज़ क्या होती है, वो देश की सीमाओं की रक्षा करें, यही एक सबसे बड़ा न्याय है। और इसके अलावा अगर हम बात करते हैं इंडस्ट्रियल सेक्टर की, जो उत्पादक वर्ग है उसका काम क्या होता है कि जितनी भी डिमांड आ रही है उनकी प्रॉपर रूप से एक अच्छे मेजरमेंट के साथ सप्लाई को कंप्लीट करें। तो यही चीज़ें बनाती है किसी भी स्टेट के लिए न्याय को। न्याय एक्चुअल में क्या है, what is justice और उसका अधिवास क्या है, यानी कि उसका प्लेटफॉर्म क्या है। तो इसका आंसर देते हुए प्लेटो ने यहाँ पे बोला है,
कि यह अपने निश्चित स्थान में अपने कर्तव्यों का पालन करना और दूसरे के कामों में इंटरफेयर ना करना और इसका निवास स्थान अपना निश्चित कर्तव्य पूरा करने वाले प्रत्येक नागरिक के मन में होता है।
तो उसका बहुत ही अच्छे तरीके से आंसर प्लेटो ने यहाँ पे दिया है कि जो न्याय होता है वो यही होता है कि अपने अपनी जो ड्यूटीज़ होती है, अपने अपने जो काम होते हैं, लोग सिर्फ अपने काम पर फोकस करें, ना कि दूसरे के कामों में इंटरफेयर करें। यही सबसे बड़ा जस्टिस है, I think so. प्लेटो की जस्टिस थ्योरी आप लोगों को काफ़ी हद तक इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। आपके जो पॉइंट है इसकी थ्योरीज को लेकर के आज थोड़ा सा क्लियर आउट हुआ होगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, शेयर करना और जो भी सोशल मीडिया हैंडल से फेसबुक है, टेलीग्राम है, इंस्टाग्राम है, आप हमें फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा जो भी आपका कन्फ्यूजन, जो भी आपका क्वेश्चन है नीचे कमेंट्स में या इंस्टाग्राम पर आप हमें भेज सकते हैं। हम टाइम निकालते हुए उस क्वेश्चंस को रीड करते हैं और आपको पता है कि हमने एक सीरीज़ भी चलाई हुई है क्वेश्चन एंड आंसर की, यानी कि आप हमसे रिलेटेड टू स्टडीज़ और कन्फ्यूज़न से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस है वो पूछेंगे और उनका एक बेहतर जो सॉल्यूशंस है वो हम आपको वीडियो के माध्यम से भी देंगे। तो वहाँ पे जा कर के आप हमें फॉलो कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thank you. जय हिंद, जय भारत।